नमस्कार मैं हूँ मयूरी सिर्वास्तव आप देख रहे हैं प्राइम टिवी वक्त हो गया है 75 जिले की 75 बड़ी खबरों का यूपी में फाइनेंसियल इंटेलिजेंस यूनिट का होगा गठन सीयम योगी बोले एंटी करप्शन और्गनाइजेशन की बनेगी प्रोफेशनल जाच एजेंसी अलिगड में बिधाईकों ने किया प्रदर्सन अगरवाल सामाज पन नगर निगम ने कराया मुकदमा सांसत के पहुचने पर भड़के लोग सीयम आवास पर आया फोन वरार्सी कोट कूडा देंगे कॉलर ने कहा अगर बचा सकते हो तो बचा लो एयू में अर्थी पल लेटे चात्र अस्पताल नहीं जाने की जिद पर डटे रहे जबरदस्ती तीन चात्र नेताओं को हॉस्पिटल में किया गया एडमेट पीली भीत नगर पालिका की टंकियों में आ रहा गंदा पानी अधिवक्ता हुए बिमार डियम से शिकायत करकी कारवाई की मा इंस्टाग्राम के ग्लेमरस लुक ने ली मा बेटी की जान रिक्षावाले की बेबी डॉग घुमाने के बहाने ले जाती थी नुएडा पती को चरित्र पर था शक बुलंद शेहर में पुलिस वा बदमाशों के बीच मुद्भिड 25,000 के इनामी बदमाश के पैर में लगी गोली दूसरा फरार गोंडा में बदमाशों ने कार चालक की हत्या कर फेका था शब 8 सितंबर को गोंडा रेलवे स्टेशन के पास मिली थी कार उन्नाओ दुषकर्म की घटना चिपाने पर इंस्पेक्टर लाइन हाजिर दो दिन पहले चौकी इंस्चार समेट तीन नी लंबित हुए थे कानपूर में डांडिया नाइट में छात्र नवरात्री के मौकी पर दुर्गापूजा में शामिल हुए स्टूडेंट्स फिर से बढ़ रहा गंगा का पानी वरार्सी में अभी भी डूबे हैं अस्ति प्रतिसत घाट और रेत देव दीपावली की तैयारियों पर ग्रहर अयोध्या में सडक हादसा डीसीम से गोरकपूर से लखना उजा रही एंबूलेंस टक राई तीन लोग घायल फटेपूर में सडक हादसे में महिला की मौत तेज रफतार बाई सवार ने मारी टक कर चालक की हालत गंभीर कानपूर रफर अमरोहा में रिश्वत खोर दरोगा सस्पेंड एस्पी ने सरकिल सीओ को सौपी जाच जमीन पैमाईश कराने के मांगे थे दस हजार बिंध्या चल में भक्तो के लिए फ्री भोजनाल है भक्तो की सेवा के लिए पुलिस भी आगे आई हेल्थ कैम्प में मिल रही निशुल कुसुम्धा बिजनौर में फासी पलट की महिला को पुलिस ने बचाया पती से जगड़ा होने पर फंदे पलटक गई थी भदोई में डाइरिया की चपेट में 34 लोग रामिड बोले दूशित पानी से शुरु हुई उल्टी दस एकेक कर बिगडी लोगों की तब्या मैंनपूरी में पत्नी की हत्या मामले में पती दोशी करार स्पेसल जजज ने 10 साल की कैद और 30,000 जुर्माने की सुनाई सजा जालाउन में सडक निर्माड गोटाला का आर्टी आई से खुलासा बिना निर्माड के निकाली रासी डियम ने वीडियो समेट साथ पर की करवाई राइबरेली में सडक हादसा सेना भर्ती की तयारी कर रहे दो यूवकों को अग्यात वहन ने मारी टक कर हालत ना जो सुल्तानपूर में आयोध्या प्रियाग राज नेसनल हाईवे पर हादसा ट्रक ने बाइक सवारों को रौनदा एक की मौत हापुड में दो यूवतियों से दुशकर्म वीडियो वारल करने की दे रहे धम की एसपी बोले जल्द गिरफतार होंगे आरोपी संबल में दबंगों ने सफाई कर्मचारियों को पीटा गुस्ताय सफाई कर्मियों ने कोतवाली में किया हंगामा पुलिस ने दोकों किया गिरफतार कार में लगी आग मत्रों में नेशनल हाईवे पे कार में आग लगने से मचा हडकंप दमकल ने पाया आग पर काबू ललिटपूर में महिला से नौकरी के नाम पर दूशकर्म जबरदस्ती घुसकर मीट बनवानी कारो अलिगर में पुलिस को मिली बड़ी सफलता पुलिस ने बच्चों को लेकर भागने वाले अभ्यूक्ट को किया गिरफतार अमेटकर नगर में परिवारी कलाहते चलते पती ने की पत्नी की हत्या घटना के बाद इस्थानी लोगों में हडकंप कारवाई मुझूटी पुलिस अमेठी में समविदा कर्मी के साथ उभोगताओं ने की जमकर मार पीट सूचना पर पहुची पुलिस ने घाल को इलाज के लिए भेजा अस्पताल बुंदेल खंड एक्सप्रिस वे किनारे बने गढ़े में यूवक की डूबने सूई मौत सूचना पर पहुची पुलिस ने शब को कबजे मिले कर पोस्मार्टम के लिए भेजा नोड़ा में पुलिस बदमाश में मुट भेड लगभग देड दर्ज लूट के चोरी के मामने वांची चल रहा था शातिर बदमाश अलिगड में एम यू गजट पर छात्रों ने प्रधान मंत्री नरेंडर मोधी की तस्वीर को लेकर जताई आपत्ती कुलपती से पूछे कई सवाल अमेठी मेरास्टी फिल्म पुरुसकार का किया गया आयोजन समारो में मनोज मुंतशिर ने किया सम्मानित अलिगड में सरकारी स्कूल में कमरा बंद कर डेर सो बच्चों को जबरंग लगाई वैक्सीन पचास की बिगडी तब्याद और एया में सौर मंडल में होने वाली हर्चल को छात्रों ने जाना बारवेही तक के शा विद्यार्थियों ने किया अपने ग्यान का वर्धन डेवरिया में आरपिया फेवं सीपी डियास छपरा की टीम को मिली सफलता सयुक्त टीम ने तीन शात्रों को किया गिरफतार और एया में पुलिस कर्मियों ने दी इंसानियत की मिसाल पुलिस ने कुए में गिरे यूवक को निकाला बाहर गोंडा में पुलिस सिकारे आले में नियाय दिवसका किया गया है उजन शिकायत करता हों कि सिकायत अनुसार किया जाएगा निस्तार और एया में पैत्रिक संपत्ती के बटवारे को लेकर दो परजनों में मारपीट मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल काजियाबाद में राम लीला के दोरान जूला तूटने से चार लोग घायल हादसे के बाद मैदान में मची भगदर और या में मादुर्गा के पंडालों का एस पी ने लिया जैजा एस पी ने पंडाल में बैठे लोगों को किया संबोधित गोरखपूर में विजय दश्मी पर सीम निकालेंगे शोभा यात्रा शोभा यात्रा रूट का एस्पिर सिटी ने ड्रोन कैमरे से की जाएगी निगरानी हमीरखपूर में निकाह के दूसरे दिन ही नव विबाहिता ने दिया बच्चे को जन पती छोड़ कर भागा महिला ने लगाई नियाई की गुहार गोरखपूर के ITMS कार्याले पहुचे डिप्टी सीम विर्जेस पाठक डिप्टी सीम ने ITMS कार्याले का किया निरिक्षर हर्दोई में ट्रेन ट्रैक पर हादसार हेलवे ट्रैक पर ट्रेन की चपेट में आने से आधा दर्जन गौवन शो की मौत लखनाउ के गोम्ती नगर में CMS में गांधी जैन्ती समारह का किया गया आयोजन मौके पर जगदीज गांधी रहे उपस फिर हर्दोई में मेटकल कॉलिज की पाचवी मंजिल से गिरा मासूम इर्माड़ादीन बिल्डिंग से मजदूर का बच्चा गिरने से हड़कम महराजगंज में स्वास विभाद की लापरवाही से गई एक और जान परजनों ने लगाया लापरवाही कारो राइबरेली में अग्यात वहान ने वाइब सवार कुमारी जोड़दा टक कर हाथसे में पती पतनी गंभीर रूप से घायल महराजगंज में बाल संरक्षण विभाद के कर्मचारी पर मुकदमा दर्ज नौकरी दिलाने के नाम पर लिया था लाखों रुपे स्त्रावस्ती में राकेस टिकैट ने बीजेपी पर साधा निशाना कहा सरकार सभी संगटनों पर केवल दबाव बनाने का काम कर रही है राइबरेली में मानसिक रूप से बिमार महिला की कुए में गिरने से हुई मौत मौत से परजनों में मचा कोहरा महराच गंज में महिला स्वास्त कर्मियों के हां से महिला दरोगा ने चहीना ग्या पन महिला स्वास्त कर्मियों ने जताया आक्रोश राइबरेली में नौनी हालों के भविश से हो रहा खिलवारी स्कूल में बच्चों से करवाया जा रहा मजदूरी मजदूरी का वीडियो हुआ वाइरल सीतापुर में पात्रों को आवास आवंटित किये जाने की मांग को लेकर नगरपालिका के पूर्व चेयरमेन ने उबजिलादिकारी को सौपा पत्र सुल्तानपुर में लाइसी एजेंट्स का धरना प्रदर्सन तमाम मांगों को लेकरे का त्रिथ हुए अभी करता लखनाओ में मडिया और पुलिस को मिली सफलता विश्पर्मा पूजा के दिन तमंचा कार्टूस की बीडियो बनाने वाला भ्युक्त गिरफ्तार मैनपुरी में सैनिकों ने गौमाता के लिए जन्पद में प्रथम शुरू की पहल अंकित शुकला की नेतृत में चलाया जागरुकता अभियान लखनवों में साइबर क्राइम सेल को मिली बड़ी सफलता साइबर क्राइम सेल टीम ने शातिर जाल साजी एवं साइबर ठगों को किया गिरफ्तार अलिगर में सावारियों से भरी कार पल्टी हादसे में महिला वापूरुस की हुई मौच चार लोग घायल अमेठी में पताखा बनाते समय हुआ भी स्पोर्ट भी स्पोर्ट में 28 वर्सी यूवक गंभी रूप से घायल मौके पर पहुची पुलिस जास में जुटी और अईया में सपाबूत अध्यक शेर रवींद्र राठोर से मिलेंगे समाजवादी पार्टी की राष्टी अध्यक चकलेश यादव 6 अक्टूबर को मिलने का दिया समय बुलंद शेहर में पुलिस का अपराधियों पर हंटर जारी को ख्यात बदमाश उमेद की गैंक्सर रेक्ट के तहट संपत्ती की कुर्क गाजियाबाद में नौकर ने मालिक को चाय में दी नशीली दवा दवा देकर नौकर ने घर में किया हाथ साफ चोरी की घटना सिसी टीवी कैमरे में कैड़ गोंडा में पना प्रहे अवैद नशे के कारोबार खुले आम बिक रहा नशे की पुडिया कारोबार पर लगाम लगाने पुलिस नाकाम ग्रेटर नौडा में क्यूडो का भयानक कार नाम आया सामने बेघर आदमी पर क्यूडो का हमला एक पैर हुआ पूरी तरह बेकार कानपुर्दे हाथ में बाल बाल बचा आटो चालक हाईवे पर चलते समय अचानक लगी आटो में आग ड्राइवर ने कूट कर बचाई अपनी जान लकनाओं में बिवादों में चल रहे गोल क्लब किया गया सील कोट ने अगरिंग मादेशों तक बाकी जगों को सील रखने का दिया निर्देश सीतापुर्गाओं के बाहर तलाब में उतराता हुआ मिला शव्ष शव मिलने से इलाके में मचा हरकम ग्रामियों ने जटाई हत्या की आश्णका लक्नाओं के गोम्टी नदी में मिला तीन दिन से लापता यूवक का शव, 26 साल का यूवक तीन दिन पहले हुआ था लापता बुलंद शहर में बस पर स्कूली छात्रों के मौत के खतरनाख सफर का वीडियो वाइरल गाड़ी सवाल लोगों ने वीडियो बना कर किया वाइरल वाराची समय देश के आठ शहर में आज से 5G योगी बोले महमारी के वक्त हमें डिजिटल ताकत का हैसास हुआ यूपी कॉंग्रेस के नए अध्यक्ष बने ब्रिजलाल खबरी दलितनेता 2016 में बस पा छोड़ कर आये थे पार्टी में प्रांती अध्यक्ष भी बने मुझफन अगर में बस से टकरा कर दो बाइक सवारों की मौत चर्थावल रोड पर मदर्सा मुरादिया के समीप कुआ हद्सा यमुना के जल में हो रही बढ़ोत्री मत्रा में हजारों बिगा फसल हुई जल्मक्ष मिधायक बोले मुखमंत्री से करेंगे मुआवजे की मांग सोन भद्र में कुए में गिरने से यूवक की मौत राम निला देखने के लिए कुए की मेड़ पर बैठा था आसंतुलित होकर गिर गया 75 जिले की 75 बड़ी खबरों में इतना ही देज़ दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रही है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार